सभी देश्वासियों को आधर पूरवग नवश्खार कोरोना संक्रमन से मुकाबला करते हुए कि दुनिया को अब चार महने से ज़्यादा समय बीद गया है इस दोरां तमाम देशों के 42 लाग से ज़्यादा लोग कोरोना से संक्रमित हुए है पौने तीन लाग से ज़्यादा लोगों की दुखत मुरुत्य हुई है भारत में भी अनेक परिवारों ने अपने स्वजन खोए है मैं सभी के प्रती अपनी संवेदना व्यक्त करता हूं साथियों एक वायरस ने एक वायरस ने दुनिया को तहस नहस कर दिया है विश्व भर में करोडों जिन्दगीयों संकट का सामना कर रही है सारी दुनिया जिन्दगी बचाने में एक प्रकार्चे जंग में जुटी है हमने ऐसा संकट न देखा है नहीं सुना है निश्चित तौर पर मानव जाती के लिए ये सब कुछ अकल्पनिया है ये क्राइसिस अभुत पूर्वा है लेकिन ठकना हारना तूटना बिखरना मानव को मिल्जूर नहीं है सतर्क रहते हुए ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है आज जब दुनिया संकट में है तब हमें अपना संकल्प और मजबूत करना होगा हमारा संकल्प इस संकट से भी दिराट होगा साथियों हम पिछली सताब्देश से ही लगातार सुनते आए हैं कि 21 सदी हिंदुस्तान की है हमें कोरोना से पहले के दुनिया को वैस्षिक व्यवस्थाओं को विस्तार से देखने समझने का मोका मिला है कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थीत्या बन रही हैं उसे भी हम दिरंतर देख रहे हैं जब हैं दोनों कालखंडों को भारत के नजरिय से देखते हैं तो लगता है कि 21 सदी भारत की हो यह हमारा सपना ही नहीं यह हम सभी की जिम्मेदारी भी है लेकिन इसका मार्ग क्या हो विश्व की आज की स्थिती हमें सिखाती है कि इसका मार्ग एक ही है आत्म निर्भर भारत हमारे हां सास्त्रों में कहां गया है एश्व पन्था यानि यही रास्ता है आत्म निर्भर भारत साथियों एक राष्ट के रूप में आज हमें बहुत एहम मोड पर खड़े हैं इतनी बड़ी आपदा भारत के लिए एक संकेत लेकर आई है एक संदेश लेकर आई है एक आउसर लेकर आई है मैं कुदाहरन के साथ अपनी बात बताने का प्रयास करता हूं जब कोरोना संकर शुरू हुआ तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था आज स्थिती ये है कि भारत में ही हर रोज दो लाग PPE और दो लाग N95 मास बनाए जा रहे हैं ये हम इसलिए कर पाए क्योंकि भारत ने आपदा को आउसर में बदल दिया आपदा को आउसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टी आत्म निर्भर भारत के हमारे संकर्प के लिए उतनी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है साथियों आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के मायने पूरी तरह बदल गए है ग्लोबल वर्ल में आत्म निर्भरता की डेफिनेशन बदल रही है अर्थ केंद्रित वैश्वी करण बनाम मानव केंद्रित वैश्वी करण की चर्चा आज जोरों पर है विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन आशा की किरण नजर आता है भारत की संस्कृती भारत के संस्कार उस आत्म निर्भरता की बात करते हैं जिसकी आत्मा वसुधैव कुटुम कंप है विश्व एक परिवार भारत जब आत्म निर्भरता की बात करता है तो आत्म केंद्रीत व्यवस्था की वकालत नहीं करता है भारत की आत्म निर्भरता में संसार के सूख, सहयोग और शांती की चिंता होती है जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो जो पूरे विश्व को परिवार मांती हो जो अपनी आस्था में माता भुमी ही पुत्तो अहम पृत्विया इसकी सोच रखती हो जो पृत्वी को मा मांती हो वो संस्कृती, वो भारत भुमी जब आत्म निर्भर बनती है तब उचसे एक सुखी समरुद्ध विश्व की संभावना भी सूनिश्चित होती है भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है भारत के लक्षों का प्रभाव भारत के कारियों का प्रभाव बिश्व कल्यान पर पड़ता ही है जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है टीबी हो कूपोशन हो पोलियो हो भारत के अभ्यानों का असर दुनिया पर पड़ता ही है इंटरनेशनल सोलर अलाइंस ग्लोबल वार्मिंग के खिलाप भारत की दुनिया को सौगात है इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल मानव जीदवग्न को तनाव से मुक्ति दिलाने के लिए भारत का उफार है जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ ही दुनिया में आज भारत की दवाईया एक नई आशा लेकर पहुंचती है इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंसा होती है तो स्वाभाविक है हर भारती अगर्व करता है दुनिया को विश्वास होने लगा है कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है सवाल यह है कि आखिर कैसे इस सवाल का भी उत्तर है एक सो तीस करोर दे सवाजियों का आत्मनिर भर भारत का संकल्प साथियों हमारा सदियों का गवरवपुन इतिहास रहा है भारत जब समृत्य था सोने की चिडिया कहा जाता था संपन्न था तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला वक्त बदल गया देश गुलामी की जंजीरों में जकड गया हम विकास के लिए तरस्ते रहे आज फिर भारत विकास की और सफलता पुर्वक कदम बढ़ा रहा है तब भी विश्व कल्यान की राह पर अटल है याद करिए इस सताब्दी की शरुवात के समय वाइटू के संकट आया था भारत के टेक्लालोजी एक्सपर्ट्स ने दुनिया को उस संकट से निकाला था आज हमारे पास साधन है हमारे पास सामर्थ है हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है हम बेस्ट प्रोडक्स बनाएंगे अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे सप्लाई चेन को और आधुनिक बनाएंगे ये हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे साथियो मैंने अपनी आँखों के सामने कच्छ भूकम के वो दीन देखे हैं हर तरफ सिर्फ मलबा ही मलबा सब कुछ द्वस्त हो गया था ऐसा लगता था मनो कच्छ मौत की चादर ओड़कर सो गया हो उस परिस्तिति में कोई सोज भी नहीं सकता था कि कभी हालत बदल पाएंगे लेकिन देखते ही देखते कच उठ खड़ा हुआ कच चल पड़ा कच बढ़ चला यही हम भारतियों की संकलप शक्ति हैं हम ठान लें तो कोई लक्ष असंभव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संकलप शक्ति ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है साथ्यों आत्म निर्भर भारत की यह भग्व इमारत पांच पीलर्स पर खड़ी होगी पहला पीलर एकोनोमी एक ऐसी एकोनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बलकी कॉंटम जंप लाए दूसरा पिलर इंफास्ट्रक्चर एक ऐसा इंफास्ट्रक्चर जो आधुनिक भारत की पहचान बने तीसरा पिलर हमारी सिस्ट्रिम एक ऐसा सिस्ट्रम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बलकी 21 सदी के सपनों को साकार करने वाली टेकनोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो चौधा पिलर हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी हमारी ताकत है आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोथ है पांचवा पिलर डिमांड हमारी अर्थे ववस्ता में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है जो ताकत है उसे पूरी ख्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुरत है देश में डिमांड बढ़ाने के लिए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक होल्डर का ससक्र होना जरूरी है हमारी सप्लाई चेन हमारी आपूर्ती की उस ववस्ता को हम मजबूत करेंगे जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूं यह आर्थिक पैकेज आत्म निर्भर भारत अभ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो जो रिजर्व बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उससे जोड़ दें तो यह करीब करीब 20 लाग करोड रुपिय का है 20 लाग करोड रुपिय का है यह पैकेज भारत की जिड़ीपी का करीब करीब 10 प्रतिशत है इन सबके जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को 20 लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा 20 लाग करोड रुपिय का है पैकेज 2020 में देश की विकास यात्रा को 20 लाग 2020 में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गति देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड लेबर लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्ध्योक गरह उद्ध्योक हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक हमारे MSME के लिए हैं जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है ये आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए हैं देश के उस किसान के लिए हैं जो हर सिती हर मौसम में देश वास्यों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है ये आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए हैं जो इमांदारी से टेक्स देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक पैकेज भारत के उद्योग जगत के लिए हैं जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे शुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्त मंत्री जी द्वारा आपको आत्म निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगे साथियों आत्म निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आपने भी अनुभव किया है कि बीते च्छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दप्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जन्धमन आधार मोबाइल जे ए एम जैम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म्स के उस दायरे को व्यापक कर रहा है नई उचाई देनी है यह रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान भी ससकते हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में क्रिशी पर कम से कम असर हो कि रिफॉर्म्स रेशनल टैक्स सिस्टम सरव और स्पस्ट नियम कानूं उत्तम इंफार्ट्रक्टर समर्त और सक्षम हुमन डिसोर्स इच और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे यह रिफॉर्म्स बिजनेश को प्रोसाइट करेंगे निवेश को आकरशित करेंगे और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे साथियों आत्म निर्भरता आत्म बल और आत्म विश्वास से ही संबव है आत्म निर्भरता ग्लोबल सप्लाई चेन में कडीस परधा के लिए भी देश को तयार करती है और आज ये समय की मांग है कि भारत हर्स परधा में जीते ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए इससे समझते हुए आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशंसी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सुनिश्चित होगी साथियों ये संकट इतना बड़ा है कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है लेकिन इनी परिश्टितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष सक्ति उनकी संयम सक्ति का भी दर्शन किया है खास कर हमारे जो रेडी वाले भाई बहने हैं ठेला लगाने वाले हैं पट्री पर सामान बेचने वाले हैं जो हमारे स्रमिक साती हैं जो गरों में काम करने वाले भाई बहने हैं उन्होंने इस दोरान बहुत कष्ट जेले हैं, तपच्या किया है, त्याक किया है, ऐसा कौन होगा जिसने उनकी अनुपस्तिति को महसूस नहीं किया, अब हमारा कर्टब यह हैं, उन्हें ताकत पर बनाने का, उनके आर्ति हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का, इसे ध्यान में रखते हुए, गरीब हो, स्रमीक हो, प्रवासी मदूर हो, पशुपालक हो, हमारे मचवारे साती हो, संगडिक छेत्र से हो या संगडिक छे से हर तबके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महत्वकूर्ण फैसलों का ऐलान किया जाएगा, साथियों, कोरोना संकट में हमें, लोकल मैनुफेक्चरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाइचेन, इसका भी महत्वा बराबर समझा दिया है, संकट के समय में, लोकल ने ही हमारी डिमान पूरी की है, हमें इस लोकल ने ही बचाया है, लोकल सिर्फ जरुरत नहीं, बल्कि हम सब की जिम्मेदारी है, समय ने हमें सिखाया है, कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा, आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंट्स लगते हैं, वो भी कभी ऐसे ही बिलकुल लोकल थे, लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया, उनका प्रचार शुरू किया, उनकी ब्राणिंग की, उन पर घर्व किया, तो वो प्रोड़क्स लोकल से ग्लोबल बन गए हैं, वो प्रोड़क्स लोकल से ग्लोबल बन गए हैं, इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए वोकल बनना है, लोकल के लिए वोकल बनना है, न सिर्फ लोकल प्रोड़क्स खरिंदे हैं, बलकि उनका घर्व से प्रचार भी करना है, मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है, आपके प्रहास होने तो हर बार आपके प्रती मेरी स्रद्धा को और बढ़ाया है, मैं गर्व के साथ एक बात महसुस करता हूँ, याद करता हूँ, जब मैंने आपसे देश से खादी खरीदने का आगर किया था, ये भी कहा था कि देश के हैंडलूम वर्कर्स को सपोर्ट करें, आप देखिए, बहुत ही कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड सर पर पहुँच गई, इतना ही नहीं, उसे आपने बड़ा ब्रांड भी बना दिया, बहुत छोटा सा प्रयास था, लेकिन परणाम मिला, बहुत अच्छा परणाम मिला, साथियों, सभी एक्सपर्स बताते हैं, साइंटिस्ट बताते हैं, कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा, लेकिन साथ ही, हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते, कि हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए, हम मास्क पहनेंगे, दोगजदूरी का पालन करेंगे, लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे, इसलिए लोगडाउन का चौथा चरान, लोगडाउन फोर, पूरी तरह, नए रंग रूप वाला होगा, नए नियमों वाला होगा, राज्जों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं, उनके आधार पर, लोगडाउन फोर, इससे जुड़ी जानकारी भी आपको, अठारा मैसे पहले दी जाएगी, मुझे पूरा भरोसा है, कि नियमों का पालन करते विये हैं, हम करोना से लड़ेंगे भी, और आगे भी बढ़ेंगे, साथियों, हमारे यहां कहा गया है, सर्वम आत्म वशम शुखम, अर्थात, जो हमारे वश में हैं, जो हमारे नियंत्रण में हैं, बही सुख है, आत्म निर्भरता, हमें सुख और संतोष देने के साथ साथ ससक्त भी करती है, 21 वी सदी, भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व, आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा, इस दाइत्व को 130 करोर देश्वास्यों की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी, आत्म निर्भर भारत का ये यूग, हम भारतवासी के लिए नूतन प्रण भी होगा, नूतन पर्व भी होगा, अब एक नई प्राण शक्ति, नई संकल्प सक्ति, उसे ले करके हमें आगे बढ़ना है, जब आचार, विचार, कर्तव विभाव से सराबोर हो, करमडता की पराकाष्टा हो, कौशल्य की पूजी हो, तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोख सकता है, हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं, हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे, इस संकल्प के साथ, इस विश्वास के साथ, मैं आपको बहुत-बहुत शुबकामनाई देता हूँ, आप अपने स्वास्त का, अपने परिवार, अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए, बहुत-बहुत धन्यवाद. प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने राष्ट को संबोधित किया, और जब आज संबोधित किया, तो आगे के रोड माप की एक समग्र नीवाद. सभी देश्वास्यों को आदर पूरवग नवश्खार, कोरोना संक्रमन से मुकाबला करते हुए, दुनिया को अब चार महने से ज़्यादा समय बीद गया है. इस दौरां, तमाम देशों के 42 लाग से ज़्यादा लोग कोरोना से संक्रमित हुई हैं. पौने तीन लाग से ज़्यादा लोगों की दुखत मृत्य हुई है. भारत में भी अनेक परिवारों ने अपने स्वजन खोए हैं. मैं सभी के प्रती अपनी संवेदना व्यक्त करता हुँ. साथियों एक वायरस ने एक वायरस ने दुनिया को तहस नहस कर दिया है. विश्व भर में करोडो जिंदगीयों संकट का सामना कर रही है. सारी दुनिया जिंदगी बचाने में एक प्रकार्चे जंग में जुटी है. हमने ऐसा संकट न देखा है नहीं सुना है. निश्चित तौर पर मानव जाती के लिए ये सब कुछ अकल्पनिया है. ये क्राइसिस अभुद्पूर्वा है. लेकिन ठकना, हारना, तूटना, बिखरना मानव को मिल्जूर नहीं है. सतर्क रहते हुए, ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए, अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है. आज जब दुनिया संकट में हैं, तब हमें अपना संकल्प और मजबूत करना होगा. हमारा संकल्प इस संकट से भी दिराट होगा. साथियों, हम पिछली सताब्दे से ही लगातार सुनते आए हैं, कि 21 सदी हिंदुस्तान की है. हमें कोरोना से पहले के दुनिया को, वैश्चिक व्यवस्थाओं को, विस्तार से देखने समझने का मोका मिला है. कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थीत्या बन रही हैं, उसे भी हम दिरंतर देख रहे हैं. जब हैं दोनों कालखंडों को भारत के नजरिय से देखते हैं, तो लगता है कि 21 सदी भारत की हो, ये हमारा सपना ही नहीं, ये हम सभी की जिम्मेदारी भी है. लेकिन इसका मार्ग क्या हो? विश्व की आज की स्थिती हमें सिखाती हैं कि इसका मार्ग एक ही है. आत्म निर्भर भारत. हमारे हाँ सास्त्रों में तहां गया है एशह पन्ता है, यानि यही रास्ता है आत्म निर्भर भारत. साथियों, एक राष्ट के रूप में, आज हमें एक बहुत एहम मोड पर खड़े हैं. इतनी बड़ी आपदा भारत के लिए एक संकेत लेकर आई हैं, एक संदेश लेकर आई हैं, एक आउसर लेकर आई हैं. मैं कुदाहरण के साथ अपनी बात दताने का प्रयास करता हूं. जब कोरोना संकर शुरू हुआ, तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी. N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था. आज स्थिती ये हैं कि भारत में ही हर रोज दो लाग PPE और दो लाग N95 मास बनाए जा रहे हैं. ये हम इसलिए कर पाएं क्योंकि भारत ने आपदा को आउसर में बदल दिया. आपदा को आउसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टी आत्म निर्भर भारत के हमारे संकप के लिए उत्तनी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है. साथियों, आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के मायने पूरी तरह बदल गए हैं. ग्लोबल वर्ल में आत्म निर्भरता की डेफिनेशन बदल रही हैं. अर्थ केंद्रित वैश्वी करण बनाम मानव केंद्रित वैश्वी करण की चर्चा आज जोरों पर है. विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन, आशा की किरण नजर आता है. भारत की संस्कृति, भारत के संस्कार, उस आत्मंदिर्भरता की बात करते हैं, जिसकी आत्मा वसुधैव कुटुम कंप है. विश्व एक परिवार, भारत जब आत्मंदिर्भरता की बात करता है, तो आत्म केंद्रीत व्यवस्था की वकालत नहीं करता है. भारत की आत्मंदिर्भरता में संसार के सूख, सहयोग और शान्ति की चिंता होती है. जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो, जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो, जो पूरे विश्व को परिवार मानती हो, जो अपनी आस्था में माता भुमी ही, पुत्तो अहम पृत्विया, इसकी सोच रखती हो, जो पृत्विय को मा मानती हो, वो संस्कृती, वो भारत भुमी, जब आत्म निर्भर बनती है, तब उससे एक सुखी सम्रुद्ध विश्व की संभावना भी सूनिश्चित होती है. भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है. भारत के लक्षों का प्रभाव, भारत के कारियों का प्रभाव, विश्व कल्यान पर पढ़ता ही है. जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है, तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है, टीबी हो, कूपोशन हो, पोलियो हो, भारत के अभ्यानों का असर दुनिया पर पड़ता ही है, इंटरनेशनल सोलर अलाइंस, ग्लोबल वार्मिंग के खिलाप भारत की दुनिया को सौगात है, इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल, मानव जीदवगन को तनाव से मुक्ति दिलाने के लिए भारत का उफार है, जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ रही दुनिया में आज, भारत की दवाईयां एक नई आशा लेकर पहुंचती है, इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी-भूरी प्रसंसा होती है, तो स्वाभाविक है, हर भारतिय गर्व करता है, दुनिया को विश्वास होने लगा है, कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है, मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है, सवाल यह है, कि आखिर कैसे, इस सवाल का भी उत्तर है, 130 करोड देश वाजियों का, आत्मंदिर भर भारत का संकल्ब, साथियों, हमारा सदियों का गवरवपुन इतिहास रहा है, भारत जब सम्रत्य था, सोने की चिडिया कहां जाता था, संपन्न था, तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला, वक्त बदल गया, देश गुलामी की जंजीरों में जखड गया, हम विकास के लिए तरस्ते रहे, आज फिर भारत, विकास की और सफलता पुर्वक कदम बढ़ा रहा है, तब भी, विश्व कल्यान की राह पर अटल है, याद करिए, इस सताब्दी की शुरुवात के समय, वाइटू के संकट आया था, भारत के टेक्लारोजी एक्सपर्ट्स ने दुनिया को उच संकट से निकाला था, आज हमारे पास साधन है, हमारे पास सामर्थ है, हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है, हम बेस्ट प्रोडक्स बनाएंगे, अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे, सप्लाई चेन को और आधुनिक बनाएंगे, ये हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे, साथियो, मैंने अपनी आँखों के सामने, कच्छ भूकम के वो दिन देखे हैं, हर तरफ सिर्फ मलबा ही मलबा, सब कुछ द्वस्त हो गया था, ऐसा लगता था, मानो कच्छ मौत की चादर ओड़ कर सो गया हो, उस परिस्तिती में कोई सोज भी नहीं सकता था, कि कभी हालत बदल पाएंगे, लेकिन देखते ही देखते, कच उठ खड़ा हुआ, कच चल पड़ा, कच बढ़ चला, यही हम भारतियों की संकल पशक्ती है, हम ठान लें, तो कोई लक्ष असंभव नहीं, कोई राह मुश्किल नहीं, और आज तो चाह भी है, राह भी है, यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना, भारत की संकल पशक्ती, ऐसी है, कि भारत, आत्म निर्भर बन सकता है, साथ्यों, आत्म निर्भर भारत की यह भगवे इमारत, पांच पीलर्स पर खड़ी होगी, पहला पिलर, एकोनोमी, एक ऐसी एकोनोमी, जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं, बलकि कांटम जम्प लाए, दूसरा पिलर, इन्फास्ट्रक्चर, एक ऐसा इन्फास्ट्रक्चर, जो आधुनिग भारत की पहचान बने, तीसरा पिलर, हमारी सिस्ट्रिम, एक ऐसा सिस्ट्रम, जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं, बलकि 21 सदी के सपनों को साकार करने वाली, टेक्नोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो, चौधा पिलर, हमारी डेमोग्राफी, दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी, हमारी ताकत है, आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोथ है, पांचवा पिलर, डिमान, हमारी अर्थे ववस्ता में, डिमान और सप्लाई चेन का जो चक्र है, जो ताकत है, उसे पूरी ख्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुवत है, देश में डिमान बढ़ाने के लिए, डिमान को पूरा करने के लिए, हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक होल्डर का ससक्र होना जरूरी है, हमारी सप्लाई चेन, हमारी आपूर्ती की उस व्यवस्था को हम मजबूत करेंगे, जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो, हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो, साथियों, कोरोना संकड का सामना करते हुए, नए संकल्प के साथ, मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्टना कर रहा हूँ, ये आर्थिक पैकेज, आत्म निर्भर भारत अभ्यान, आत्म निर्भर भारत अभ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा, साथियों, हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्टना की थी, जो रिजर्ब बैंक के फैंसले थे, और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है, उसे जोड़ दें, तो ये करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है, बीस लाग करोड रुपिय का है, ये पैकेज भारत की जिडिपी का, करीब करीब दस प्रतिशत है, इन सब के जरिये, देश के विबिन वर्गों को, आर्थिक ववस्ता की कडियों को, बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा, बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज, दो हजार बीस में, देश की विकास यात्रा को, ट्वेंटी लाग्स, ट्वेंटी ट्वेंटी में, आत्म निर्भर भारत भ्यान को, एक नई गती देगा, आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए, इस पैकेज में, लेंड, लेबर, लिक्विडिटी और लॉज, सभी पर बल दिया गया है, ये आर्थिक पैकेज, हमारे कुटिर उद्ध्योक, गरह उद्ध्योक, हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक, हमारे MSME के लिए हैं, जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है, जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है, ये आर्थिक पैकेज, देश के उस स्रमिक के लिए हैं, देश के उस किसान के लिए हैं, जो हर सित्य, हर मौसम में, देश वासियों के लिए, दिन रात परिश्नम कर रहा है, यह आर्थिक package हमारे देश के मध्यम बर्क के लिए है जो इमान दारी से टैक्स देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है यह आर्थिक package भारतिय उद्योग जगत के लिए हैं जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे सुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्त मंत्री जी द्वारा आपको आत्मा निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पकेज की विस्तार से जानकारी दी आत्मा निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवार्य है आपने भी अनुभव किया है कि बीते छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्थाएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दफ्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जन्धमन आधार मोबाइल जे ए एम जैम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म्स के उस दायरे को व्यापक करना है नई उंचाई देनी है यह रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान भी ससकत हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में क्रिशी पर कम से कम असर हो यह रिफॉर्म्स रेश्टनल टैक्स सिस्टम सरव और सपस्ट नियम कानूं उत्तम इंफास्रक्टर समर्त और सक्षम हुमन डिसोर्स इच और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे यह रिफॉर्म्स बिजनेस को प्रोसाइट करेंगे निवेश को आकरशित करेंगे और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे साथियों आत्म निर्भरता आत्म बल और आत्म विश्वास से ही संबव है आत्म निर्भरता ग्लोबल सप्लाई चेन में कडीस परधा के लिए भी देश को तयार करती है और आज ये समय की मांग है कि भारत हर्स परधा में जीते ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए इससे समझते हुए आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशन्सी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सुनिश्चित होगी साथियों ये संकट इतना बड़ा है कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है लेकिन इनी परिश्चितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष सक्ती उनकी संयम सक्ती का भी दर्शन किया है खासकर हमारे जो रेडि वाले भाय बहने है धेला लगाने वाले है पट्री पर सामान बेचने वाले हैं जो हमारे स्रमीक साती है जो गरों में काम करने वाले भाय बहन रहे हैं उन्होंने इस दोरान बहुत कष्ट जेले हैं, तपच्या किया है, त्याक किया है, ऐसा कौन होगा, जिसने उनकी अनुपस्तिति को महसूस नहीं किया, अब हमारा कर्टब यह हैं, उन्हें ताकत पर बनाने का, उनके आर्ति हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का, इसे ध्यान में रखते हुए, गरीब हो, स्रमीक हो, प्रवासी मद्दूर हो, पशुपालक हो, हमारे मचवारे साती हो, संगडिक छेत्र से हो या संगडिक से हर तबके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महत्वपूर्ण फैसलों का ऐलान किया जाएगा, साथियों, कोरोना संकट में हमें, लोकल मैनुफेक्टरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाइचेन, इसका भी महत्वा बराबर समझा दिया है, संकट के समय में, लोकल ने ही हमारी डिमांड पूरी की है, हमें इस लोकल ने ही बचाया है, लोकल सिर्फ जरुरत नहीं, बल्कि हम सब की जिम्मेदारी है, समय ने हमें सिखाया है, कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा, आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंट्स लगते हैं, वो भी कभी ऐसे ही बिल्कुल लोकल थे, लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया, उनका प्रचार शुरू किया, उनकी ब्राणिंग की, उन पर घर्व किया, तो वो प्रोड़क्स लोकल से ग्लोबल बन गए हैं, वो प्रोड़क्स लोकल से ग्लोबल बन गए हैं, इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए वोकल बनना है, लोकल के लिए वोकल बनना है, न सिर्फ लोकल प्रोड़क्स खरिंदे हैं, बल्कि उनका गर्व से प्रचार भी करना है, मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है, आपके प्रहास होने तो हर बार आपके प्रती मेरी स्रद्धा को और बढ़ाया है, मैं गर्व के साथ एक बात महसुष करता हूँ, याद करता हूँ, जब मैंने आपसे देश से खादी खरिदने का आगर किया था, ये भी कहा था कि देश के हैंडलूम वरकर्स को सपोर्ट करें, आप देखिए, बहुत ही कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड सर पर पहुँच गई इतना ही नहीं, उसे आपने बड़ा ब्रांड भी बना दिया, बहुत छोटा सा प्रहास्ता, लेकिन परणा मिला, बहुत अच्छा परणा मिला, साथियों, सभी एक्सपर्स बताते हैं, साइंटिस्ट बताते हैं, कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना लेकिन साथ ही, हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते, कि हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए, हम मास्क पहनेंगे, दोगजदूरी का पालन करेंगे, लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे, इसलिए लोगडाउन का चौथा चराण, लोगडाउन फोर, पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा, नए नियमों वाला होगा, राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं, उनके आधार पर लोगडाउन फोर, इससे जुड़ी जानकारी भी आपको अठारा मैसे पहले दी जाएगी, मुझे पूरा भरोसा है, कि नियमों का पालन करते विये हैं, हम कोरोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे, साथियों, हमारे यहां कहा गया है, सर्वम आत्म वशम शुखम, अर्थात, जो हमारे वश में हैं, जो हमारे नियंत्रण में हैं, वही सुख है, आत्म निर्भरता हमें सुख और संतोंच देने के साथ साथ ससक्त भी करती हैं, 21 सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व, आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा, इस दाइत्व को 130 करोर देश्वाश्यों की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी, आत्म निर्भर भारत का ये यूग, हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा, नूतन पर्व भी होगा, अब एक नई प्राण शक्ति, नई संकल्प सक्ति, उसे ले करके हमें आगे बढ़ना है, जब आचार, विचार, कर्तव भाव से सराबोर हो, कर्मडता की पराकाष्टा हो, कौशल्य की पूजी हो, तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोख सकता है, हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं, हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे, इस संकल्प के साथ, इस विश्वास के साथ, मैं आपको बहुत-बहुत शुबकामनाई देता हूँ, आप अपने स्वास्थ का, अपने परिवार, अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए, बहुत-बहुत धन्यवाद, नमस्कार, बहुत-बहुत स्वागत है अब सबका हमारे इस विशेश कारिकरम में, प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने राष्ट को संबोधित किया, और जब आज संबोधित किया, तो आगे के रोड माप की एक समग्र नीवाद, सभी देश्वासियों को आदर पूरवग नवश्खार, कोरोना संक्रमन से मुकाबला करते हुए दुनिया को अब चार महने से ज़्यादा समय बीद गया है। इस दोरां तमाम देशों के 42 लाग से ज़्यादा लोग कोरोना से संक्रमित हुई है। पौने 3 लाग से ज़्यादा लोगों की दुखत मृत्य हुई है। भारत में भी अनेक परिवारों ने अपने स्वजन खोए है। मैं सभी के प्रती अपनी संवेदना व्यक्त करता हुँ। साथियों एक वायरस ने एक वायरस ने दुनिया को तहस नहस कर दिया है। विश्व भर में करोडो जिंदगीयों संकट का सामना कर रही है। सारी दुनिया जिंदगी बचाने में एक प्रकार्चे जंग में जुटी है। हमने ऐसा संकट न देखा है नहीं सुना है। निश्चित तौर पर मानव जाती के लिए ये सब कुछ अकल्पनिया है। ये क्राइसिस अभुद्पूर्वा है। लेकिन ठकना, हारना, तूटना, बिखरना मानव को मिल्जूर नहीं है। सतर्क रहते हुए, ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए, अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है। आज जब दुनिया संकट में हैं, तब हमें अपना संकल्प और मजबूत करना होगा। हमारा संकल्प इस संकट से भी दिराट होगा। साथियों, हम पिछली सताब्दे से ही लगातार सुनते आए हैं, कि 21 सदी हिंदुस्तान की है। हमें कोरोना से पहले के दुनिया को, वैशिक व्यवस्थाओं को, विस्तार से देखने समझने का मोका मिला है। कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थीत्या बन रही हैं, उसे भी हम दिरंतर देख रहे हैं। जब हिम दोनों कालखंडों को भारत के नजरिय से देखते हैं, तो लगता है कि 21 सदी भारत की हो, ये हमारा सपना ही नहीं, ये हम सभी की जिम्मेदारी भी है। लेकिन इसका मार्ग क्या हो? विश्व की आज की स्थिती हमें सिखाती है कि इसका मार्ग एक ही है। आत्म निर्भर भारत हमारे हां सास्त्रों में कहां गया है एश्व पन्था यानि यही रास्ता है आत्म निर्भर भारत। साथियों, एक राष्ट के रूप में आज हमें बहुत एहम मोड पर खड़े हैं। इतनी बड़ी आपदा भारत के लिए एक संकेत लेकर आई हैं, एक संदेश लेकर आई हैं, एक आउसर लेकर आई हैं। मैं कुदाहरन के साथ अपनी बात बताने का प्रयास करता हूं। जब कोरोना संकर शुरू हुआ, तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी। N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था। आज स्थिती ये हैं कि भारत में ही हर रोज दो लाग PPE और दो लाग N95 मास बनाए जा रहे हैं। यह हम इसलिए कर पाए क्योंकि भारत ने आपदा को अवसर में बदल दिया। आपदा को अवसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टि आत्म निर्भर भारत के हमारे संकर्प के लिए उतनी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है। साथियों, आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के माइने पूरी तरह बदल गए है। आज जोरों पर है। विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन आशा की किरण नजर आता है। वसुधैव कुटुम कंप है। विश्व एक परिवार। भारत जब आत्म निर्भरता की बात करता है। तो आत्म केंद्रीत व्यवस्था की वकालत नहीं करता है। भारत की आत्म निर्भरता में संसार के सूख, सहयोग और शांती की चिंता होती है। जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो। जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो, जो पूरे विश्व को परिवार मानती हो, जो अपनी आस्था में माता भुमी ही, पुत्तो अहम पृत्विय इसकी सोच रखती हो। जो पृत्वी को मा मानती हो, वो संस्कृती, वो भारत भुमी, जब आत्म निर्भर बनती है, तब उचसे एक सुखी समरुद्ध विश्व की संभावना भी सूनिष्टित होती है। भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है। भारत के लक्षों का प्रभाव, भारत के कारियों का प्रभाव, विश्व कल्यान पर पढ़ता ही है। जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है टीबी हो कूपोशन हो पोलियो हो भारत के अभ्यानों का असर दुनिया पर पड़ता ही है इंटरनेशनल सोलर अलाइंस ग्लोबल वार्मिंग के खिलाप भारत की दुनिया को सौगात है इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल मानोव जीदोगन को तनाव से मुक्ति दिलाने के लिए भारत का उफार है जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ रही दुनिया में आज भारत की दवाईयां एक नई आशा लेकर पहुंचती है इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंसा होती है तो स्वाभाविक है हर भारतियक गर्व करता है दुनिया को विश्वास होने लगा है कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है सवाल यह है कि आखिर कैसे इस सवाल का भी उत्तर है एक सो तीस करोड देश वाजियों का आत्मंदिर भर भारत का संकल्प साथियों हमारा सदियों का गवरवपुन इतिहास रहा है भारत जब सम्रत्य था सोने की चिडिया कहा जाता था संपन्न था तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला वक्त बदल गया देश गुलामी की जंजीरों में जखड गया हम विकास के लिए तरस्ते रहे आज फिर भारत विकास की और सफलता पुर्वक कदम बढ़ा रहा है तब भी विश्व कल्यान की राह पर अटल है याद करिए इस सताब्दी की शुरुवात के समय वाइटू के संकट आया था भारत के टेक्नलोलोजी एक्सपर्ट्स ने दुनिया को उस संकट से निकाला था आज हमारे पास साधन है हमारे पास सामर्थ है हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है हम बेस्ट प्रोड़क्स बनाएंगे अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे सप्लाइच चेन को और आधुनिक बनाएंगे ये हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे साथियो मैंने अपनी आँखों के सामने कच्छ भूकम के वो दिन देखे हैं हर तरफ सिर्फ मलबा ही मलबा सब कुछ द्वस्त हो गया था ऐसा लगता था मनो कच्छ मौत की चादर ओड़कर सो गया हो उस परिस्तिती में कोई सोज भी नहीं सकता था कि कभी हालत बदल पाएंगे लेकिन देखते ही देखते कच उठ खड़ा हुआ कच्छ पड़ा कच्छ बढ़ चला यही हम भारतियों की संकल पशक्ती है हम ठान लें तो कोई लक्ष असंभव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संकल पशक्ती ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है साथ्यों आत्म निर्भर भारत की यह भव्य इमारत पांच पीलर्स पर खड़ी होगी पहला पीलर एकोनोमी एक ऐसी एकोनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बलकि कॉन्टम जंप लाए दूसरा पिलर इंफास्ट्रक्शर एक ऐसा इंफास्ट्रक्शर जो आधुनिक भारत की पहचान बने तीसरा पिलर हमारी सिस्टिम एक ऐसा सिस्टम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बलकि 21 सदी के सपनों को साकार करने वाली टेकनोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो चौधा पिलर हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी हमारी ताकत है आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोथ है पांचवा पिलर डिमांड हमारी अर्थे ववस्ता में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है जो ताकत है उसे पूरी क्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुत है देश में डिमांड बढ़ाने के लिए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक हुलडर का ससक्र होना जरूरी है हमारी सप्लाइचेन हमारी आपूर्ती की उस व्यवस्ता को हम मजबूत करेंगे जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेस आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हुए यह आर्थिक पैकेज आत्म निर्भर भारत अभ्यान आत्म निर्भर भारत अभ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर्ब बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उससे जोड़ दें तो यह करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है बीस लाग करोड रुपिय का है यह पैकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सब के जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को 20 लाग से 2020 में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गति देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड लेबर लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्ध्योक गरह उद्ध्योक हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक हमारे MSME के लिए हैं जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है ये आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए हैं देश के उस किसान के लिए हैं जो हर सिती हर मौसम में देश वास्चों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है ये आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए है जो इमानदारी से टेक्स देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक पैकेज भारत के उद्योग जगत के लिए हैं जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे सुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्तमंत्री जी द्वारा आपको आत्म निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगे साथियों आत्म निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आपने भी अनुभव किया है कि बीते छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दफ्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जन्धमन आधार मोबाइल जे ए एम जैम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म्स के उस दायरे को व्यापक कर रहा है नई उचाई देनी है यह रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान भी ससकत हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में क्रिशी पर कम से कम असर हो यह रिफॉर्म्स रेशनल टैक्स सिस्टम सरव और स्पस्ट नियम कानूं उत्तम इंफास्रक्टर समर्थ और सक्षम हुमन डिसोर्स इच और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे यह रिफॉर्म्स बिजनेश को प्रोसाइट करेंगे निवेश को आकरशित करेंगे और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे साथियों आत्म निर्भरता आत्म बल और आत्म विश्वास से ही संबव है आत्म निर्भरता ग्लोबल सप्लाई चेन में कडीस परधा के लिए भी देश को तयार करती है और आज ये समय की मांग है कि भारत हर्स परधा में जीते ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए इससे समझते हुए आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशन्सी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सुनिष्चित होगी साथियों ये संकट इतना बड़ा है कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है लेकिन इनी परिश्टितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष सक्ति उनकी संयम सक्ति का भी दर्शन किया है खास कर हमारे जो रेडी वाले भाई बहने हैं ठेला लगाने वाले हैं पट्री पर सामान बेचने वाले हैं जो हमारे स्रमिक साती हैं जो गरों में काम करने वाले भाई बहने हैं उन्होंने इस दोरान बहुत कष्ट जेले हैं, तपच्या किया है, जाक किया है, ऐसा कौन होगा जिसने उनकी अनुपस्तिति को महसूस नहीं किया, अब हमारा कर्टब यह हैं, उन्हें ताकत पर बनाने का, उनके आर्ति हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का, इसे ध्यान में रखते हुए, गरीब हो, स्रमीक हो, प्रवासी मद्दूर हो, पशुपालक हो, हमारे मचवारे साती हो, संगडिक छेत्र से हो या संगडिक से हर तबके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महत्वपूर्ण फैसलों का एलान किया जाएगा, साथियों, कोरोना संकट में हमें, लोकल मैनुफेक्चरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाइचेन, इसका भी महत्वा बराबर समझा दिया है, संकट के समय में, लोकल ने ही हमारी डिमांड पूरी की है, हमें इस लोकल ने ही बचाया है, लोकल सिर्फ जरूरत नहीं, बल्कि हम सब की जिम्मेदारी है, समय ने हमें सिखाया है, कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा, आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंट्स लगते हैं, वो भी कभी ऐसे ही बिलकुल लोकल थे, लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया, उनका प्रचार शुरू किया, उनकी ब्राणिंग की, उन पर घर्व किया, तो वो प्रोड़क्स लोकल से ग्लोबल बन गए, इसलिए आज से हर भारतवासी को, अपने लोकल के लिए वोकल बनना है, लोकल के लिए वोकल बनना है, न सिर्फ लोकल प्रोड़क्स खरिदने हैं, बल्कि उनका घर्व से प्रचार भी करना है, मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है, आपके प्रहास होने तो हर बार आपके प्रती मेरी स्रधा को और बढ़ाया है, मैं गर्व के साथ एक बात महसूस करता हूँ, याद करता हूँ, जब मैंने आपसे देश से खादी खरिदने का आगर किया था, ये भी कहा था कि देश के हैंडलूम वर्कर्स को सपोर्ट करें, आप देखिए, बहुत ही कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्स तर पर पहुँच गई, इतना ही नहीं, उसे आपने बड़ा ब्रांड भी बना दिया, बहुत छोटा सा प्रहास था, लेकिन परनाम मिला, बहुत अच्छा परनाम मिला साथियों, सभी एक्सपर्स बताते हैं, साइंटिस्ट बताते हैं कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा, लेकिन साथ ही हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते कि हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए हम मास्क पहनेंगे, दोगजदुरी का पालन करेंगे, लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे इसलिए लोगडाउन का चौथा चरान, लोगडाउन फोर, पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा, नए नियमों वाला होगा, राज्जों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं, उनके आधार पर लोगडाउन फोर, इससे जुड़ी जानकारी भी आपको अठारा मैसे पहले दी जाएगी, मुझे पूरा भरोसा है, कि नियमों का पालन करते विये हैं, हम कोरोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे, साथियों, हमारे यहां कहा गया है, सर्वम आत्म वशम शुखम, अर्थात, जो हमारे वश में हैं, जो हमारे नियंत्रण में हैं, वही सुख है, आत्म निर्भरता हमें सुख और संतोंच देने के साथ साथ ससक्त भी करती है, 21 वी सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व, आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा, इस दाइत्व को 130 करोड देश्वास्यों की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी, आत्म निर्भर भारत का ये यूग, हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा, नूतन पर्व भी होगा, अब एक नई प्राण शक्ति, नई संकल्प सक्ति, उसे लेकर के हमें आगे बढ़ना है, जब आचार, विचार, कर्तव भाव से सराबोर हो, कर्मडता की पराकाष्टा हो, कौशल्य की पूजी हो, तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोक सकता है, हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं, हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे, इस संकल्प के साथ, इस विश्वास के साथ, मैं आपको बहुत-बहुत शुबकामनाई देता हूँ, आप अपने स्वास्थ का, अपने परिवार, अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए, बहुत-बहुत धन्यवाद, नमस्कार, बहुत-बहुत स्वागत है अब सबका हमारे इस विशेश कारिकरम में, प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने राष्ट्र को संबोधित किया, और जब आज संबोधित किया, तो आगे के रोड माप की एक समग्र नीवाद, सभी देश्वासियों को, आदर पूरवग नवश्कार, कोरोना संक्रमन से मुकाबला करते हुए, दुनिया को अब चार महने से ज़्यादा समय बीद गया है। इस दोरां तमाम देशों के 42 लाग से ज़्यादा लोग कोरोना से संक्रमित हुए है। पौने 3 लाग से ज़्यादा लोगों की दुखत मृत्य हुई है। भारत में भी अनेक परिवारों ने अपने स्वजन खोए है। मैं सभी के प्रती अपनी संवेदना व्यक्त करता हुँ। साथियों एक वायरस ने एक वायरस ने दुनिया को तहस नहस कर दिया है। विश्व भर में करोडों जिंदगीयों संकट का सामना कर रही है। सारी दुनिया जिंदगी बचाने में एक प्रकार चे जंग में जुटी है। हमने ऐसा संकट न देखा है नहीं सुना है। निश्चित तौर पर मानव जाती के लिए ये सब कुछ अकल्पनिया है। ये क्राइसिस अभुद्पूर्वा है। लेकिन ठकना, हारना, तूटना, बिखरना मानव को मिंजूर नहीं है। सतर्क रहते हुए, ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए। अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है। आज जब दुनिया संकट में है, तब हमें अपना संकल्प और मजबूत करना होगा। हमारा संकल्प इस संकट से भी दिराट होगा। साथियों, हम पिछली सताब्दी से ही लगातार सुनते आए हैं कि 21 सदी हिंदुस्तान की है। हमें कोरोना से पहले के दुनिया को वैश्यक व्यवस्थाओं को विस्तार से देखने समझने का मोका मिला है। कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थीत्या बन रही हैं उसे भी हम निरंतर देख रहे हैं। जब हम दोनों कालखंडों को भारत के नजरिय से देखते हैं तो लगता है कि 21 सदी भारत की हो ये हमारा सपना ही नहीं। ये हम सभी की जिम्मेदारी भी है लेकिन इसका मार्ग क्या हो। विश्व की आज की स्थिती हमें सिखाती है कि इसका मार्ग एक ही है। आत्म निर्भर भारत हमारे हां सास्त्रों में कहां गया है एश्व पंथा यानि यही रास्ता है आत्म निर्भर भारत। साथियों एक राष्ट के रूप में आज हमें एक बहुत एहम मोड पर खड़े हैं। इतनी बड़ी आपदा भारत के लिए एक संकेत लेकर आई हैं। एक संदेश लेकर आई हैं, एक आउसर लेकर आई हैं। मैं कुदाहरण के साथ अपनी बात बताने का प्रयास करता हूं। जब कोरोना संकर शुरू हुआ, तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी। N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था। आज स्थिती ये है कि भारत में ही हर रोज दो लाग PPE और दो लाग N95 मास बनाए जा रहे हैं। ये हम इसलिए कर पाए क्योंकि भारत ने आपदा को आउसर में बदल दिया। आपदा को आउसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टी आत्म निर्भर भारत के हमारे संकर्प के लिए उतनी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है। साथियों, आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के मायने पूरी तरह बदल गए हैं। आज जोरों पर है, विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन, आशा की किरन नजर आता है। भैव कुटम कंप है, विश्व एक परिवार। भारत जब आत्म निर्भरता की बात करता है, तो आत्म केंद्रीत व्यवस्था की वकालत नहीं करता है। भारत की आत्म निर्भरता में संसार के सूख, सहयोग और शान्ती की चिंता होती है। जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो, जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो, जो पूरे विश्व को परिवार मामती हो, जो अपनी आस्था में माता भुमी ही, पुत्तो अहम पृत्विया, इसकी सोच रखती हो, जो पृत्वी को मा मानती हो, वो संस्कृती, वो भारत भुमी, जब आत्म निर्भर बनती है, तब उससे एक सुखी समरुद्ध विश्व की संभावना भी सूनिश्चित होती है। भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है। भारत के लक्षों का प्रभाव, भारत के कारियों का प्रभाव, विश्व कल्यान पर पड़ता ही है। जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है, तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है। टीबी हो, कूपोशन हो, पोलियो हो, भारत के अभ्यानों का असर दुनिया पर पड़ता ही है। इंटरनेशनल सोलर अलाइंस, ग्लोबल वर्मिंग के खिलाप भारत की दुनिया को सौगात है। इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल, मानव जीनवगन को तनाव से मुक्ति दिलाने के लिए भारत का उफार है। जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ रही दुनिया में आज, भारत की दवाईयां एक नई आशा लेकर पहुंचती है। इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंसा होती है। तो स्वाभाविक है, हर भारती अगर्व करता है। दुनिया को विश्वास होने लगा है कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है। मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है। सवाल यह है कि आखिर कैसे। इस सवाल का भी उत्तर है एक सो तीस करोड देश्वास्यों का आत्मंदिर भर भारत का संकल्प। साथियों हमारा सदियों का गवरवपुर्ण इतिहास रहा है। भारत जब सम्रत्य था सोने की चिडिया कहा जाता था संपन्न था तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला। वक्त बदल गया। देश गुलामी की जंजीरों में जखड गया। हम विकास के लिए तरस्ते रहे। आज फिर भारत विकास की और सफलता पुर्वक कदम बढ़ा रहा है। तब भी विश्व कल्यान की राह पर अटल है। याद करिए इस सताब्दी की शुरुवात के समय वाइटू के संकट आया था। भारत के टेक्लालोजी एक्सपर्ट्स ने दुनिया को उस संकट से निकाला था। आज हमारे पास साधन है। हमारे पास सामर्थ है। हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है। हम बेस्ट प्रोडक्स बनाएंगे। अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे। सप्लाई चेन को और आधुनिक बनाएंगे। ये हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे। साथियों मैंने अपनी आँखों के सामने कच्छ भूकम के वो दिन देखे हैं। हर तरफ सिर्फ मलबा ही मलबा सब कुछ द्वस्त हो गया था। ऐसा लगता था मनो कच्छ मौत की चादर ओड़कर सो गया हो। उस परिस्तिती में कोई सोज भी नहीं सकता था कि कभी हालत बदल पाएंगे। लेकिन देखते ही देखते कच उठ खड़ा हुआ। कच चल पड़ा। कच बढ़ चला। यही हम भारतियों की संकल्प शक्ति है। हम ठान लें तो कोई लक्ष और संभव नहीं, कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है, राह भी है। यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना। भारत की संकल्प शक्ति ऐसी है, कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है। साथ्यों आत्म निर्भर भारत की यह भगव इमारत पांच पीलर्स पर खड़ी होगी। पहला पिलर एकोनोमी। एक ऐसी एकोनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बलकि कॉंटम जंप लाए। दूसरा पिलर इंफास्ट्रक्चर एक ऐसा इंफास्ट्रक्चर जो आधुनिक भारत की पहचान बने। तीसरा पिलर हमारी सिस्ट्रिम एक ऐसा सिस्ट्रम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बलकि 21 सदी के सपनों को साकार करने वाली टेक्नोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो। चौधा पिलर हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी हमारी ताकत है। आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोथ है। पांचवा पिलर डिमांड हमारी अर्थे ववस्ता में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है। जो ताकत है उसे पूरी शमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुरत है। देश में डिमांड बढ़ाने के लिए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक होल्डर का ससक्र होना जरूरी है। हमारी सप्लाई चेन हमारी आपूर्ती की उस व्यवस्ता को हम मजबूत करेंगे। जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो। साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूं। यह आर्थिक पैकेज आत्मा निर्भर भारत अभ्यान की एहम कडी के तौर पर काम करेगा। साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णा की थी जो रिजर्ब बैंक के फैसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है। उसे जोड़ दें तो यह करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है। आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा। बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को ट्वेंटी लाग्स ट्वेंटी ट्वेंटी में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गती देगा। आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड, लेबर, लिक्विडिटी और लौज सभी पर बल दिया गया है। ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्ध्योक, गरह उद्ध्योक, हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक, हमारे MSME के लिए हैं, जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है, जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है। ये आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए हैं, देश के उस किसान के लिए हैं, जो हर सिती, हर मौसम में देश वाश्यों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है। ये आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए हैं, जो इमानदारी से टेक्ष देता है, देश के विकास में अपना योगदान देता है। ये आर्थिक पैकेज भारत ये उद्योग जगत के लिए हैं, जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है। कल्षे सुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्तमंत्री जी द्वारा आपको आत्म निर्भर भारत अभ्यान से प्रेण।